स्वागत है हमारे चैनल raj tutorial Hindi में। आज के वीडियो में हम multimeter को चलाना सीखेंगे। दोस्तों, multimeter में बहुत सारे फंक्शन होते हैं। आज हम सारे फंक्शन को स्टेप बाय स्टेप देखेंगे कि हम multimeter को कैसे यूज करते हैं। तो चलिए फिर शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स चलिए देख लेते हैं कि हम multimeter का यूज कैसे करते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम क्या चेक करेंगे, वोल्टेज। फ्रेंड्स ये देखिए हमारा वोल्टेज है, तो हम डायल को पहले वोल्टेज पे रखेंगे। अब इसके बाद इसमें है डीसी और एसी। तो पहले सबसे पहले हम डीसी वोल्टेज चेक करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर सीधी लाइन आ गया, मतलब ये डीसी वोल्टेज पे सेलेक्ट हो गया है। तो हम सबसे पहले एक डीसी वोल्टेज चेक करेंगे। तो फ्रेंड्स ये हमारे पास एक 1.5 वोल्ट की ये बैटरी है, इसको हम चेक करेंगे। तो चलिए देख लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स 1.318 मतलब लगभग 1.5 वोल्ट ये शो कर रहा है multimeter में। तो मतलब कि ये हम डीसी वोल्टेज ये चेक हो गया, ये बैटरी का डीसी वोल्टेज। अब फ्रेंड्स इसके बाद क्या है, एसी वोल्टेज। तो फ्रेंड्स ये तो एसी वोल्टेज पे हमारा सेलेक्टेड है, लेकिन हमको डीसी है तो हम यहाँ पे सेलेक्ट बटन दबाएंगे। तो ये दबाएंगे, ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे एक पहले सीधी लाइन था, अब ये साइनोसोडल हो गया, मतलब कि अब एसी हो गया। मतलब अब हम यहाँ से क्या कर सकते हैं, एसी वोल्टेज चेक कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं हम एसी वोल्टेज कैसे चेक करते हैं। तो फ्रेंड्स सेलेक्ट करने के बाद हम क्या करेंगे कि हम ये दोनों प्रोब को, multimeter के जो दो प्रोब हैं वो क्या करेंगे कि हम एक ये फेज और न्यूट्रल में लगाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स 226 मतलब 226 वोल्ट दिखा रहा है एसी। तो ये फ्रेंड्स हो गया एसी वोल्टेज। तो फ्रेंड्स multimeter का जो अगला फंक्शन है वो है रेजिस्टेंस। तो फ्रेंड्स पहले हम इसको रेजिस्टेंस पे ले जाएंगे डायल को, उसके बाद ये देखिए ये मेगा ओम लिख के आ जाएगा। तो उसके बाद हम चेक करेंगे रेजिस्टेंस। तो पहले फ्रेंड्स अपने हाथ का ही रेजिस्टेंस चेक करके मैं दिखाता हूँ। फिर ये देखिए ये फ्रेंड्स हमारा multimeter और मेरे हाथ का रेजिस्टेंस शो कर रहा है। अब फ्रेंड्स हमारे पास एक दो रजिस्टर पड़े हुए हैं, उसका रेजिस्टेंस चेक करते हैं। ये देखिए, ये देखिए ये है फ्रेंड्स 0.99977 किलो ओम का रजिस्टर है। और फ्रेंड्स अगला देखिए ये रजिस्टर ये है 15 ओम का, 14.8 मतलब 15 ओम का ये रजिस्टर है। तो फ्रेंड्स ये ऐसे ये रेजिस्टेंस करते हैं। अब फ्रेंड्स multimeter का जो अगला फंक्शन है वो है डायोड का। तो फ्रेंड्स ये डायोड का है, तो डायोड को करने के लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, सेलेक्ट करेंगे डायोड पे। तो ये तो फ्रेंड्स अभी ये ओम पे, तो अब हम क्या करेंगे, ये सेलेक्ट वाला बटन दबाएंगे तो ये हमारे पे, ये देखिए फ्रेंड्स ये हम डायोड बन के आ गया। तो अब हम डायोड चेक करें। हमारे पास फ्रेंड्स एक दो डायोड पड़े हुए हैं, उसको हम चेक कर लेते हैं। चलिए तो ये हो गया डायोड फ्रेंड्स। चलिए देखते हैं डायोड फ्रेंड्स एक तरफ से रीडिंग शो करता है, एक तरफ से नहीं शो करता। ये देखिए फ्रेंड्स ये नहीं शो कर रहा है। अब दूसरी तरफ से देखते हैं फ्रेंड्स, ये देखिए फ्रेंड्स, ये डायोड दूसरी तरफ से शो कर रहा है, मतलब ये डायोड सही है, मतलब कि ये डायोड ऐसे चेक करते हैं फ्रेंड्स। ये देख लीजिए, डायोड पे सिलेक्ट करना, ये एक तरफ से शो नहीं कर रहा है। अब हम इसको चेंज करेंगे, ये देखिए रीडिंग, तो ये ऐसे फ्रेंड्स रीडिंग दिखा रहा है दूसरी तरफ से। ये फ्रेंड्स डायोड सही है, तो ये फ्रेंड्स डायोड चेक हो गया। अब फ्रेंड्स अगला multimeter का जो फंक्शन है वो है कंटिन्यूटी। तो कंटिन्यूटी कैसे चेक करेंगे, पहले ये तो हो गया डायोड पे, तो अब इसको सिलेक्ट करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा कंटिन्यूटी पे क्या हो गया, multimeter सेलेक्ट हो गया। तो अब हम क्या करेंगे कि देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा बीप कर रहा है, मतलब कंटिन्यूटी शो कर रहा है। ये हम शॉर्ट करेंगे तो दोनों प्रोब को। तो अब फ्रेंड्स ये हमारे पास एक ग्लास फ्यूज है, अगर ये सही होगा तो कंटिन्यूटी बताएगा। तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये फ्रेंड्स हमारा ग्लास फ्यूज सही है, देखिए कंटिन्यूटी ऐसे चेक करते हैं। ये हमारा, अगर किसी को आपको वायर चेक करना है तो कंटिन्यूटी के हेल्प से वायर चेक करना है, तो फ्रेंड्स ये हमारा वायर देखिए, ये हमारा वायर है जो हम इसका कंटिन्यूटी चेक करते हैं। ये देखिए, ये हमारा कंटिन्यूटी चेक कर रहा है, मतलब किसी को वायर को भी चेक करना है तो ये फ्रेंड्स हो गया कंटिन्यूटी। अब फ्रेंड्स देखिए, अब multimeter का जो अगला इसमें फंक्शन है वो है कैपेसिटर का। तो फ्रेंड्स अब हम कैपेसिटर को भी ऐसे ही सेलेक्ट करेंगे। ये देखिए नैनो फेरेड लिख के आ गया यहाँ पे, तो ये हम सेलेक्ट किए, नैनो फेरेड लिख के आया। तो ये हमारे पास एक कैपेसिटर है जो एसी में यूज होता है, तो इसको हम चेक कर लेते हैं कि हम कैसे चेक करते हैं। तो ये फ्रेंड्स ये कॉमन है और ये फैन है। तो ये देखिए, ये फ्रेंड्स 4.96 मतलब 5 का दिखा रहा है। ये डुअल कैपेसिटर है, 5 का है, ये फैन के लिए है, ये हमारा कंप्रेसर के लिए। ये फ्रेंड्स देख लेते हैं कितना दिखाता है। सॉरी फ्रेंड्स, कॉमन का रखेंगे इसमें और उसके बाद ये इसमें रखेंगे। ये थोड़ा देर वेट करना पड़ता है फ्रेंड्स। ये फ्रेंड्स 30.5.11 मतलब 35 का ये कैपेसिटर है, 35 माइक्रोफैराड का ये कैपेसिटर है, जो 35 का कंप्रेसर का है और 5 का क्या है कि हमारा फैन के लिए है। तो ये फ्रेंड्स हो गया हम कैपेसिटर कैसे चेक करते हैं। अब हम अगला जो multimeter का जो फंक्शन है फ्रेंड्स वो क्या है, हर्ट्स। ये देखिए, तो हर्ट्स फ्रीक्वेंसी। तो फ्रेंड्स हमको मतलब कि फ्रीक्वेंसी कैसे चेक करते हैं वो हम देखेंगे। तो चलिए देख लेते हैं हमको फ्रीक्वेंसी कैसे चेक करते हैं। तो सबसे पहले क्या करेंगे फिर हम multimeter को लेके जाएंगे हर्ट्स पे, मतलब फ्रीक्वेंसी चेक करने के लिए, और उसके बाद हम इसका चेक करेंगे। तो इसको हम क्या करेंगे कि फिर जहां हम एसी के लिए यूज करते हैं, मतलब कि हम तो वहां पे हम चेक करेंगे। तो चलिए देखते हैं। तो फ्रेंड्स हर्ट्स चेक करने के लिए हम क्या करेंगे, वो पहले हर्ट्स पर सेलेक्ट कर लिए। अब क्या करेंगे, हम इसको फेज और न्यूट्रल में लगाएंगे। तो ये देखिए, ये फ्रेंड्स कितना शो कर रहा है, 59.9, मतलब 60 हर्ट्ज लगभग शो कर रहा है। तो मतलब कि ये 60 हर्ट्ज यहाँ पे है फ्रेंड्स, ये 60 हर्ट्ज दिखा रहा है। क्यों? क्योंकि ये फ्रेंड्स मैं वीडियो आपको गल्फ कंट्री में बना रहा हूँ, इसलिए ये 60 हर्ट्ज दिखा रहा है। इंडिया में रहेगा तो फ्रेंड्स ये 50 हर्ट्ज दिखाएगा, क्योंकि इंडिया में 50 हर्ट्ज फ्रिक्वेंसी यूज होता है। तो ये फ्रेंड्स हो गया हमारा फ्रिक्वेंसी कैसे चेक करते हैं। तो फ्रेंड्स अब multimeter का जो अगला फंक्शन है वो है मिली एम्पियर। मतलब कि फ्रेंड्स हम करंट कैसे चेक करेंगे इसमें। तो फ्रेंड्स ये मिली एम्पियर में है, मतलब बहुत ही कम करंट इससे चेक कर सकते हैं। ये 400 मिली एम्पियर तक एसी और डीसी करंट हम इससे चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स हम सबसे पहले क्या करेंगे, डायल को हम क्या करेंगे, मिली एम्पियर पर रखेंगे। और फ्रेंड्स इसमें एक multimeter जो है ये फ्रेंड्स बहुत ही मॉडर्न multimeter है। इसमें कॉमन और जो है वोल्टेज और जो है ये सब दोनों एक ही में है। ये देखिए फ्रेंड्स ये हमारा ये नहीं कि हमको प्रोब चेंज करना है, एक ब्लैक लीड एक कॉमन में रखना है। तो वो भी मैं फ्रेंड्स अगर आपको नहीं समझ में आया, मैं आपको बता दूंगा, किसी मीटर क्लैम्प मीटर का मैं वीडियो बनाऊंगा तो उसमें बताऊंगा कि ये प्रोब आप कैसे चेक कर सकते हैं। लेकिन ये फ्रेंड्स बहुत ही मॉडर्न multimeter है कि जो बहुत अच्छा है। आप इसका यूज करके बहुत ही अच्छी तरीके से हम किसी भी चीज़ को चेक कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स हम थोड़ा देख लेते हैं कि करंट कैसे चेक करते हैं कि चलिए।
तो फ्रेंड्स multimeter से हम केवल मिली एम्पियर में ही करंट मेजर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स हम क्या करते हैं कि multimeter का यूज मैक्सिमम डीसी करंट को ही मेजर करने में किया जाता है। एसी करंट मेजर करने के लिए हमको क्लैम्प मीटर का यूज करना पड़ता है। तो फ्रेंड्स चलिए देख लेते हैं कि हम कैसे डीसी करंट को मेजर करते हैं। तो ये फ्रेंड्स ये हमारा एक बैटरी है जिससे एक इक्विपमेंट जुड़ा हुआ है, इसको बैटरी सप्लाई दिया हुआ है। ये हमारा multimeter है और ये हमारा एक रेड प्रोब है, ये ब्लैक प्रोब है। तो फ्रेंड्स इसको मेजर करने के लिए अगर हम रेड वाले प्रोब को रेड वायर पे लगाएंगे और ब्लैक वाला प्रोब को ब्लैक वायर पर लगाएंगे तो उस कंडीशन में हमारा करंट मेजर नहीं होगा। अगर डीसी हम करंट मेजर करना है तो डीसी करंट मेजर नहीं होगा। इसको मेजर करने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा फ्रेंड कि सीरीज में मेजर करना पड़ेगा, कि मतलब कि हम इसमें इन दोनों किसी में से वायर में से एक को कट करके सीरीज में करना पड़ेगा और दोनों प्रोब को सीरीज में लगा के करंट को मेजर करते हैं। तो हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ से कट कर देंगे। कट करने के बाद क्या करेंगे कि ये दो प्रोब है, जो रेड वाला एक सिरे पर लगाएंगे और ब्लैक वाला जो प्रोब है फ्रेंड्स वो दूसरे सिरे पर लगाएंगे। तो इस कंडीशन में हमारा क्या होगा कि करंट मेजर होगा, मतलब करंट हमारा multimeter में शो करेगा कि हमारा कितना करंट फ्लो हो रहा है। तो फ्रेंड्स ऐसे करंट को मेजर करते हैं।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल raj tutorial Hindi को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। और सब्सक्राइब करने के बाद आप बेल आइकन ज़रूर दबाइए, जिससे मैं जितने भी वीडियो डालूंगा वो आपको अपडेट हो जाएगा। या आपको कोई क्वेश्चन करना चाहते हैं या आपका कोई सवाल है तो हमारे कमेंट बॉक्स में नीचे जाकर कमेंट ज़रूर करिए। धन्यवाद।